नमस्कार एक बार फिर से आप सभी का। मराठा शासन व्यवस्था जो हम लोग पिछली क्लास में जहाँ तक ख़त्म किए थे लास्ट लास्ट क्लास में 1818 तक, उसी के आगे आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं। ठीक है, तो आज हम शुरू करते हैं आज की क्लास को। 18 से 1818 से लेकर अठारह के बीच में जो घटनाएं घटित हुई है छत्तीसगढ़ में, उसको आज हम लोग पढ़ने वाले हैं और उससे रिलेटेड MCQ MCQ क्वेश्चन जो है करने वाले हैं। ठीक है, तो ब्रिटिश के अधीन मराठा शासन ये कब से शुरू हो जाता है? 1818 से 1830 तक चलता है। ठीक है, 1818 से लेकर 1830 तक चलता है। लास्ट क्लास में हमने देखा था कि किस प्रकार से 1818 में मराठों को स्थापित करके ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है अपने अधीन ले आती है। ठीक है, तो उसमें हम देखे थे सबसे पहले लास्ट क्लास में जहां पर ख़त्म किए थे उसी को कर रहे हैं कंटिन्यू। ठीक है, रघुजी द्वितीय की मृत्यु हो जाती है 22 मार्च 1816 में। ठीक है, कब हो जाती है? 22 मार्च 1816 में रघुजी द्वितीय की मृत्यु हो जाती है। और अगला शासक कौन बनते हैं? अप्पा साहब, परसोन जी भोसले, माफ करना, परसोन जी भोसले जो इनके पुत्र रहते हैं, परसोन जी भोसले। ठीक है, ये छत्तीसगढ़ के राजा बनते हैं। ठीक है, लेकिन इनको सामना करना पड़ता है अप्पा साहब का। किनका? अप्पा साहब का सामना करना पड़ता है। ये भी सत्ता की चाह में परसोन जी भोसले के विरुद्ध संघर्ष स्टार्ट कर देता है। और यहाँ पर अप्पा साहब अकेले नहीं लड़ पाता है, तो क्या करता है, ये एक अंग्रेज अधिकारी जिनका नाम रहता है जेनकिंग्स, ठीक है, जेनकिंग्स से मिल जाता है और परसोन जी भोसले की हत्या करवा देता है। ठीक है, और अगला शासक कौन बन जाता है? अप्पा साहब। ये हमने लास्ट क्लास में देखा था। ठीक है, तो यहाँ पे जो संधि होती है अप्पा साहब और जेनकिंग्स की, ये होती है सहायक संधि 27 मई 1816 को। ठीक है, ये संधि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस संधि के तहत एक शर्त रखी गई थी। क्या शर्त रखी गई थी? कि मराठा जो शासन का क्षेत्र है वहां पर ब्रिटिश गवर्नमेंट अपनी सेना रखेगी, उसके बदले में 75 लाख रुपए, ठीक है, 75 लाख रुपए जो है ब्रिटिश गवर्नमेंट को दिया जाएगा। ये संधि की शर्त थी। तो यहाँ पे ध्यान रखना, 27 मई 1816 को जो संधि हुई है वो हुई है अप्पा साहब एवं अंग्रेज अधिकारी जेनकिंग्स के मध्य में, जेनकिंग्स के मध्य। ये क्लियर हो गया, ठीक है। लेकिन अप्पा साहब यहाँ पे राजा तो बन जाते हैं, लेकिन कुछ टाइम बाद क्या होता है, ब्रिटिश गवर्नमेंट का हस्तक्षेप इनके राजकाज पर बहुत अधिक दिखाई देता है, इससे वो काफ़ी नाराज होते हैं और अप्पा साहब क्या करते हैं, क्या करते हैं, मराठों के साथ मिल जाते हैं। और एक तरफ मराठा राजा रहते हैं बाजीराव द्वितीय, जो अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष कर रहे होते हैं, उनके साथ जाकर मिल जाते हैं और फिर से युद्ध छेड़ देते हैं अंग्रेजों के विरुद्ध। उस युद्ध का नाम रहता है सीताबर्डी का युद्ध, ठीक है। सीताबर्डी के युद्ध में दो पक्ष रहते हैं, एक है अप्पा साहब, इनके साथ में रहते हैं बाजीराव, बाजीराव द्वितीय, ठीक है। और ये जो संघर्ष होता है किसके मध्य होता है, अंग्रेजों के मध्य, अंग्रेजी, अंग्रेजी सेना के मध्य। यहाँ पे बाजीराव द्वितीय और अप्पा साहब हार जाते हैं, ठीक है। जीत किनकी होती है, अंग्रेजी सेना की होती है। और अंग्रेजी सेना की जीत होती है तो क्या करेंगे इन लोग, विस्थापित कर देते हैं मराठों को और छत्तीसगढ़ में अपने अधीन ले आते हैं सन 1818 में, ठीक है। तो इस प्रकार से मराठे जो है यहाँ पर कमजोर पड़ जाते हैं और उनका पतन स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। कब से, 1818 से। 1818 में क्या होगा फिर, यहाँ पे मराठा, जो मराठा शासन है वो ब्रिटिश के अधीन चले जाता है, ठीक है। तो इसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं, कुछ फैक्ट्स है, उसको देखेंगे। और ब्रिटिश जो है इस समय क्या करते हैं, अधीक्षकों के माध्यम से जो है शासन को संभालते हैं। इसमें एक चीज़ और है जो आप लोगों को याद रखना है, अंग्रेजी सेना जब जीतती है तो मराठा शासन तो चलता है, उसके, उसको क्या करते हैं, अपने अधीन कर लेते हैं, लेकिन राजा किसको बनाए रहते हैं यहाँ पे, रघुजी तृतीय को, रघुजी तृतीय को अगला राजा इन्हीं को बनाया जाना रहता है। लेकिन ये क्या होते हैं, अल्पवयस्क रहते हैं, अल्पवयस्क, ठीक है। अल्पवयस्क होने के कारण क्या करते हैं, एक संधि करते हैं और उस संधि की शर्त ये रहती है कि जब तक रघुजी तृतीय वयस्क नहीं हो जाते तब तक जो है ब्रिटिश गवर्नमेंट अधीक्षकों के माध्यम से शासन को संभालेगी और जैसे ही रघुजी तृतीय जो है वयस्क हो जाएंगे उनको सत्ता सौंप दी जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे एंट्री होती है रघुजी तृतीय की, ठीक है। रघुजी तृतीय के वयस्क होते तक, ठीक है, कौन शासन करेगा, ब्रिटिश गवर्नमेंट शासन करेगी और किसके माध्यम से करेगी, ब्रिटिश अधीक्षकों के माध्यम से करेगी, ठीक है। इसमें आगे प्रश्न देखते हैं, फिर आप लोगों को और क्लियर हो जाएगा इसमें क्या-क्या चीजें याद रखनी है। सबसे पहला प्रश्न है, असत्य कथन की पहचान करना है। यहाँ पे 27 मई 1816 को अंग्रेज एवं अप्पा साहब के बीच एक सहायक संधि हुई, ठीक है। दूसरा कथन है, संधि के अनुसार नागपुर राज्य मराठा, नागपुर राज्य में मराठा व्यय पर अंग्रेजी सेना को रखा जाना था। तीसरा सेंटेंस है, 10 फरवरी 1817 को परसोन जी की मृत्यु हो गई। फिर है 21 अप्रैल 1818 को अप्पा साहब का राज्यारोहण हुआ। इसमें से बताना है कि कौन सा कथन गलत है। देखिए, इसमें पहला कथन मैंने बता दिया है, सहायक संधि होती है अप्पा साहब और किसके बीच में, जेनकिंग्स के बीच में, 27 मई 1816 को। ये बिल्कुल सही कथन है। दूसरा जो है ये भी मैंने बता दिया है, उस संधि की शर्त ये रहती है कि मराठा के व्यय पर अंग्रेजी सेना रखा जाना था नागपुर क्षेत्र में, ठीक है, नागपुर राज्य में। ये भी बिल्कुल सही सेंटेंस है। तीसरा जो कथन है, 10 फरवरी 1817 को परसोन जी की मृत्यु हो जाती है, और ये मृत्यु नहीं होती, ये हत्या होती है एक्चुअल में, जिसकी जो कौन करवाता है, अप्पा साहब करवाते हैं जेनकिंग के साथ में मिलकर, ठीक है, तो ये भी सही कथन है। फिर है चौथा कथन, 21 अप्रैल 1818 को अप्पा साहब का राज्यारोहण हुआ। 21 अप्रैल 1818 नहीं, यहाँ पे 1817 में राज्यारोहण होता है, क्योंकि 1818 में तो रघुजी तृतीय बन जाते हैं राजा, जो कि अल्पवयस्क रहते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर इनका राज्यारोहण जो है कब होगा, 1817 में ही होगा, ठीक है, तो ये याद रखना आप लोग। फिर अगला क्वेश्चन है, 14 नवंबर 1817 को पेशवा ने किस मराठा शासक को सेना साहब का खिताब प्रदान किया था? ठीक है, पेशवाओं के माध्यम से चलता था शासन, किसका, नागपुर राज्य का, ये हम सभी को पता है। यहाँ पर पूछा गया है कि किनको सेना साहब का खिताब दिया गया था या उपाधि दिया गया था। व्यंकोजी भोसले, अप्पा साहब, रघुजी द्वितीय और परसोजी भोसले। इसका सही आंसर होगा अप्पा साहब। इसको यह उपाधि कब देते हैं? जब अप्पा साहब बाजीराव द्वितीय के साथ जाकर मिल जाते हैं, ठीक है, और, और अंग्रेजों के विरुद्ध जो है विरोध, अंग्रेजों का विरोध करने लगते हैं, तो इनको पेशवाओं द्वारा अप्पा साहब का आ, सेना साहब का उपाधि दिया गया है, ठीक है, खिताब दिया गया है, ये याद रखना है। अगला प्रश्न है, मराठों एवं अंग्रेजों के मध्य प्रसिद्ध सीताबर्डी का युद्ध कब हुआ? कब हुआ? तो डेट पूछा जा सकता है, बहुत महत्वपूर्ण है ये, इसको अब भी देखें हम लोग। 27 नवंबर 1817 को, ध्यान में रखना, 27 नवंबर 1817। कुछ कुछ डेट्स है जो आप लोगों को एकदम से भूलना नहीं है। देखो सबसे इंपॉर्टेंट डेट है 27 मई 1816, ये कौन सी डेट है? सहायक संधि की डेट है। दूसरा है 10 फरवरी 1817, ठीक है, ये कौन सी डेट है? जब परसोनजी भोसले की मृत्यु हो जाती है और इनकी मृत्यु के साथ साथ इनकी पत्नी जो रहती है काशीबाई, परसोनजी भोसले की पत्नी, वो सती हो जाती है। ठीक है, ये परसोनजी भोसले की मृत्यु का डेट है। तीसरा जो है याद रखना है आप लोगों को, 27 नवंबर 1817, ये सीताबर्डी के युद्ध का डेट है। ये तीन डेट बहुत महत्वपूर्ण है जो आपको कभी भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है, इसको याद रखना ही है। अगला क्वेश्चन है, रघुजी तृतीय को नागपुर राज्य का उत्तराधिकारी कब बनाया गया? ठीक है, 26 जून 1818 को, 26 जुलाई 1818 को, 26 अगस्त 1818 को या 26 सितंबर 1818 को। तो ध्यान रखना, नागपुर राज्य का उत्तराधिकारी रघुजी तृतीय को बनाया जाता है 26 जून 1818 को। ठीक है, ब्रिटिश अधीक्षकों को काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। ठीक है, जैसे कि मैंने पहले बताया कि ब्रिटिश नियंत्रण में जब चले जाता है मराठा तो क्या करते हैं वो ब्रिटिश अधीक्षकों के माध्यम से शासन को संभालते हैं। इसमें कुल छह ब्रिटिश अधीक्षक हैं जो आप लोगों को याद रखने हैं। इसके पहले हमने पढ़ा था सूबेदार पढ़े थे, आठ सूबेदार रहते हैं। सूबा शासन व्यंकोजी भोसले जब चलाता है तो आठ सूबेदारों की नियुक्ति करता है। उसी प्रकार से यहाँ पर ब्रिटिश गवर्नमेंट में ब्रिटिश अधीक्षकों की नियुक्ति की जाती है। ठीक है, इसमें टोटल छह जो है ब्रिटिश अधीक्षक रहते हैं। उसको लाइन से देखते हैं हम लोग कौन कौन से थे, फिर हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, इसमें टोटल जो है छह ब्रिटिश अधीक्षक रहते हैं, इनके नाम आप लोगों को क्रमानुसार याद रखने हैं। सबसे पहले आएंगे कैप्टन एडमंड, दूसरे नंबर पे आएंगे कैप्टन एगन्यू, तीसरे नंबर पे आएंगे कैप्टन हंटर, चौथे नंबर पे आएंगे कैप्टन सैंडिस, पांचवें नंबर पे आएंगे कैप्टन विल्किंसन और छठवें नंबर पे आएंगे कैप्टन क्राफर्ड। तो इस प्रकार से आप लोगों को छह नाम याद रखना है। एडमंड, माफ कीजिए, हाँ एडमंड, उसके बाद एगन्यू, एगन्यू के बाद आएगा हंटर, हंटर के बाद सैंडिस, विल्किंसन और क्राफर्ड। ये छह नाम आप लोगों को मुखाग्र होना चाहिए और वो भी क्रमानुसार। ठीक है, इसमें सबसे पहले आते हैं एडमंड। 1818 में ये ब्रिटिश अधीक्षक बनते हैं। छत्तीसगढ़ के प्रथम ब्रिटिश अधीक्षक अगर पूछा जाएगा तो कौन है? कैप्टन एडमंड है। इनके टाइम पे डोंगरगढ़ का विद्रोह होता है, डोंगरगढ़ का विद्रोह होता है। डोंगरगढ़ जमींदारी रहती है एक, इनका विद्रोह होता है और ये विद्रोह में ऐसा माना जाता है कि अप्पा साहब का हाथ रहता है। अप्पा साहब के उकसाने पर यह विद्रोह डोंगरगढ़ जमींदारी द्वारा किया गया रहता है। लेकिन इनको कैप्टन एडमंड जो है खैरागढ़ की जमींदारी, खैरागढ़ के जमींदार के साथ में मिलकर इस विद्रोह को शांत कर देते हैं। तो यहाँ पे पूछा जाएगा आप लोगों को डोंगरगढ़ जमींदारी का विद्रोह कब, किस ब्रिटिश अधीक्षक के कार्यकाल के दौरान हुआ था? तो ये किसके दौरान दौरान हुआ था? कैप्टन एडमंड के कार्यकाल के दौरान, जो कि 1818 में ब्रिटिश अधीक्षक थे। ठीक है, दूसरा जो है कैप्टन एगन्यू, इनका कार्यकाल बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप लोगों को इनका कार्यकाल कभी नहीं भूलना है, इनका टाइम पीरियड भी पूछा जाता है, 1818 से लेकर 1825 तक है। ठीक है, इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो चीज़ है वो याद रखना है, इन्होंने प्रशासनिक सुधार किया था। प्रशासनिक सुधार, प्रशासनिक सुधार में सबसे पहला जो पॉइंट आता है इनका, राजधानी परिवर्तन। ठीक है, इन्होंने रतनपुर से रायपुर राजधानी स्थानांतरित कर दिया था, राजधानी स्थानांतरित कर दिया था। ठीक है, क्या कर दिया था? पहले रतनपुर रहती राजधानी, उसको उसके स्थान पर रायपुर को राजधानी बनाते हैं 1818 में। दूसरा महत्वपूर्ण चीज ये था, इन्होंने आठ परगने बनाए। ठीक है, आठ परगनों के माध्यम से शासन को चलाया। आगे चलकर एक और परगना बनता है, फिलहाल याद रखना आठ परगने। वो आठ परगने कौन से थे? एक है रायपुर, रतनपुर, राजरो या राजहरा, राजरो बोला जाता है इसको, ठीक है, धमतरी, धमधा, दुर्ग, बालोद, नवागढ़। ठीक है, तो ये जो है आठ जो है ये क्या करते हैं, परगने बनाते हैं। इसको आप लोगों को याद याद रखना है। ठीक है, आठ परगने कौन कौन से बना बनाता है ये? माफ करना, यहाँ पे बालोद नहीं आएगा, यहाँ पे खरौद आएगा, खरौद आएगा। बालोद को बाद में बनाते हैं 1820 में, 1820 में बालोद को बनाते हैं, खरौद। ठीक है, तो ये आठ परगने दिख रहे हैं आप लोगों को, याद रखना आसान है। तीन नाम र से है, रायपुर, राजरो और रतनपुर। दो नाम ध से है, धमतरी और धमधा। फिर दुर्ग, खरौद और नवागढ़, और एक नाम आएगा बालोद, जो कि उन्नीस सौ अठारह सौ बीस में बनता है। फिलहाल ये कब कितने परगने बनाता है? आठ परगने बनाता है। इसको आप लोग बाद में कंसिडर करना, जो 1820 में बनता है उसको। ठीक है, इसके अलावा कैप्टन एगन्यू के कार्यकाल में कुछ संघर्ष भी देखने को मिलता है, ठीक है। जैसे परलकोट का विद्रोह, परलकोट का विद्रोह होता है इनके कार्यकाल में, परलकोट विद्रोह, ये आप लोगों को याद रखना है, बहुत महत्वपूर्ण है ये। 1824-25 में ये विद्रोह होता है, गेंद सिंह द्वारा यह विद्रोह किया गया रहता है। किसके कार्यकाल में होता है? कैप्टन एगन्यू के कार्यकाल में। इस विद्रोह को दबाते कौन है? कैप्टन एगन्यू दबाते हैं, ठीक है। और इसी विद्रोह के बाद 1825 में ही ये त्यागपत्र दे देते हैं। ऐसा प्रश्न पूछा जाए कि एगन्यू ने कब त्यागपत्र दिया है, किस विद्रोह के, के बाद त्यागपत्र दिया, तो कब दिया? 1825 में दिया, परलकोट विद्रोह के बाद में, ठीक है। तो इतनी चीजें आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। इसके बाद आते हैं कैप्टन हंटर। हंटर इनका कार्यकाल काफी कम समय के लिए रहता है, 1825 में कुछ माह के लिए ही ये ब्रिटिश अधीक्षक बनते हैं। फिर आते हैं कैप्टन सैंडिस। कैप्टन सैंडिस जो है सबसे महत्वपूर्ण है, इनका 1825 से लेकर 1828 तक कार्यकाल रहता है। ये डाक तार व्यवस्था स्थापित करते हैं छत्तीसगढ़ में, ठीक है, याद याद रखना आप लोग। इसके बाद कैप्टन विल्किंसन आएंगे 1828 में और लास्ट में आते हैं कैप्टन क्राफर्ड। ये जो है अंतिम ब्रिटिश अधीक्षक रहते हैं, ब्रिटिश अधीक्षक, ठीक है। कैप्टन विल्किंसन 1828 और कैप्टन क्राफर्ड, इसको याद रखना। इन्हीं के टाइम पे क्या होता है, जब ब्रिटिश अधीक्षक कैप्टन क्राफर्ड रहते हैं तो इस समय क्या होता है, 1830 में वयस्क हो जाते हैं कौन, रघुजी तृतीय, और उनको सत्ता सौंप दी जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ब्रिटिश अधीक्षकों का शासन भी, ब्रिटिश गवर्नमेंट का शासन भी यहाँ पर समाप्त हो जाता है और फिर से भोसला आ जाते हैं 1830 में और 1830 से लेकर अठारह तक फिर शासन करते हैं, ठीक है। तो इस प्रश्न को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ब्रिटिश अधीक्षकों को कालक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए, तो क्या होगा इसका सही क्रम क्या होना चाहिए? Captain Hunter, Edmund, Agnew, Sandys और क्राफर्ड, ठीक है। तो सबसे पहले हमने किनका नाम देखा, इनमें से एडमंड सबसे पहले गवर्नर ब्रिटिश अधीक्षक रहते हैं, फिर आते हैं एगन्यू, फिर आते हैं हंटर, फिर चौथे नंबर पर सैंडिस, फिर पांचवें नंबर कर पांचवें नंबर पर विल्किंसन और छठवें नंबर पर आते हैं क्राफर्ड। तो इसका सही क्रम क्या हो जाएगा, दो तीन एक चार पांच, ठीक है, ये इसका सही ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन बी जो है सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, असत्य कथन की पहचान करना है यहाँ पे। 1818 में रायपुर से रा-, रतनपुर राजधानी परिवर्तन किया गया। एगन्यू ने 27 परगनों को पुनर्गठित कर 8 परगनों में आ, मतलब 8 परगनों में सीमित किया। फिर है एगन्यू ने धमधा के गोंड राजा के विद्रोह को शांत किया और एगन्यू ने कोटपार परगना विवाद को सुलझाया।
ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्यों होगा इसका सही आंसर ऑप्शन ए? 1818 में राजधानी परिवर्तन किया था, लेकिन कौन सा, किस स्थान से किस स्थान पर किया था? रतनपुर से रायपुर किया था, न कि रायपुर से रतनपुर किया था। तो पहला जो ऑप्शन है वो गलत है, ठीक है, बाकी सभी ऑप्शन सही है। आठ परगने हमने पढ़ा, ठीक है, उसके बाद एगन्यू के धमधा, एगन्यू में, एगन्यू ने धमधा के गोड राजा का विद्रोह भी शांत किया था। इसके अलावा महारसिया का भी विद्रोह हुआ था। इसमें तीन विद्रोह याद रखना आप लोग एगन्यू के कार्यकाल में। सबसे पहला है धमधा के गोड राजा, धमधा के गोड राजा, गोड राजा का विद्रोह, ठीक है। दूसरा है महारसिया का विद्रोह, महारसिया का विद्रोह, एक जमींदार रहता है नवागढ़ का। एक है सावंत भारती मामला, सावंत भारती मामला, ठीक है, इनके उपद्रव से परेशान रहते हैं तो इनके उपद्रव को शांत करता है एगन्यू। एक याद रखना परलकोट का विद्रोह, परलकोट विद्रोह, ठीक है। तो ये प्रमुख चार विद्रोह हैं जो एगन्यू के कार्यकाल में देखने को मिलता है। धमधा के गोड राजा का विद्रोह, महारस्या का विद्रोह, सावंत भारती मामला और परलकोट विद्रोह, ठीक है, चारों आप लोगों को याद होने चाहिए। इसके अलावा एगन्यू ने कोटपाड़ परगना विवाद भी सुलझाया था। तो एक और चीज याद हो, याद कर लीजिएगा आप लोग, कोटपाड़ परगना किसने सुलझाया था? ये विवाद जो है एगन्यू ने सुलझाया था। तो इसमें ऑप्शन ए सही हो जाएगा, बाकी सब गलत। ऑप्शन ए जो है असत्य कथन है, बाकी सब सही कथन है। महारसिया नामक जमींदार किस क्षेत्र से था? अभी मैंने बताया महारसिया का विद्रोह होता है एगन्यू के कार्यकाल में, और ये जो रहता है ये नवागढ़ का जमींदार रहता है। याद रखना महारसिया का जो महारसिया जमींदारी, महारसिया जमींदार रहता है एक, वो किसी जमींदारी क्षेत्र का जमींदार रहता है, वो एक विद्रोह करता है एगन्यू के कार्यकाल में। इसको मेंस में भी पूछा जा चुका है, ठीक है, CGPSC मेंस में। नवागढ़ का जमींदार रहता है। असत्य कथन की पहचान करना है आप लोगों को, ठीक है। पहला जो सेंटेंस लिखा हुआ है, एगिन्यू ने खारून नदी पर जल शुद्धिकरण संयंत्र स्थापित किया। एगन्यू के कार्यकाल में सावंत भारती मामला <coughs> घटित हुआ। भोपालपट्टनम संघर्ष के पश्चात एगन्यू ने त्यागपत्र दे दिया। एगन्यू ने भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने का प्रयास किया, ठीक है। तो इसमें से आप लोग बता सकते हैं कौन सा कथन असत्य है। देखिए पहला जो है बिल्कुल सही कथन है, जल शुद्धिकरण संयंत्र स्थापित करते हैं। ये काफ़ी अच्छे ब्रिटिश अधीक्षक रहते हैं। अच्छा इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि इन्होंने एक शुद्धिकरण संयंत्र लगाया था, दूसरा भ्रष्टाचार को लगा लगाने की कोशिश की थी। जब छत्तीसगढ़ में मराठों का शासन रहता है उस समय जो मराठे अधिक मराठा शासन के अंतर्गत जो अधिकारी रहते हैं, इसके अलावा जो सूबेदार रहते हैं, वो यहाँ की जनता का काफ़ी ज़्यादा शोषण करते हैं और अधिकारी भ्रष्टाचार में बहुत ज़्यादा लिप्त रहते हैं। उसको देखते हैं एगेन्यू जब अपने एगेन्यू जब ब्रिटिश अधीक्षक बनते हैं तो, तो इन सब चीज़ को वो दूर करते हैं, वेतन विसंगतियाँ रहती है अधिकारियों में, उनको दूर करते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से वो काफ़ी अच्छा काम भी करते हैं अपने कार्यकाल में। तो भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने का कार्य भी किया था इन्होंने। जल शुद्धिकरण संयंत्र भी स्थापित किया था। सावंत भारती मामला मैंने बता दिया। भोपालपट्टनम के संघर्ष के पश्चात एगन्यू ने त्यागपत्र दिया, ये बिल्कुल गलत है। एक्चुअल में यहाँ पे होना चाहिए था परलकोट का विद्रोह, ठीक है, परलकोट विद्रोह, ठीक है। परलकोट विद्रोह के बाद इन्होंने त्यागपत्र दिया था, अठारह सौ पच्चीस, चौबीस पच्चीस में हुआ था ये विद्रोह, और इसी के बाद से इन्होंने त्यागपत्र दिया था। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, क्योंकि ये असत्य कथन है, ठीक है। लोरमी व तरेंगा नामक दो ताहुदारियां किन्होंने बनवाया? Captain Agnew, captain Sandys, captain Edmund या कैप्टन हंटर, ठीक है। लोरमी और तरेंगा इसको बताना है। देखिए पहले तो मैं बता देता हूं कि ताहुदारियां क्या होती है और तालुकदारियां, आप दो चीजें सुनेंगे, सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होता है इसमें। ताहुदारी और एक नाम सुनेंगे आप लोग तालुकदारी, तालुकदारी, ठीक है। क्या होता है ये दोनों, ठीक है, कंसेप्चुअल चीज है, इसको समझना ध्यान से। ताहुदारी का अर्थ ये होता है जो बंजर भूमि रहती है, जो त्याज्य भूमि रहती है, जो ऊसर भूमि रहती है, उनको स्थानीय लोगों के प्रभाव से कृषि योग्य भूमि में परिवर्तित करना, ठीक है, वो क्या कहलाता है? ताहुदारी व्यवस्था कहलाती है। यह एक राजस्व व्यवस्था होती है। इसका लाभ क्या मिलता है? अगर कोई ऊसर भूमि या बंजर भूमि कृषि योग्य भूमि बन जाती है तो उससे किसका फायदा होगा? गवर्नमेंट को फायदा होगा, जो भी मराठा रहे या ब्रिटिश गवर्नमेंट रहे उनको, ठीक है। यहाँ पे तो फिलहाल ब्रिटिश गवर्नमेंट रहते हैं तो उनको फायदा मिलता है, ठीक है, और उस क्षेत्र से राजस्व मिलना शुरू हो जाता है क्योंकि वो कृषि योग्य भूमि बन जाती है, उससे पैदावार शुरू हो जाता है, ठीक है। तो क्या है ये ताहुदारी? एक राजस्व व्यवस्था है जिसके अंतर्गत स्थानीय लोगों की मदद से त्याज्य भूमि को कृषि योग्य भूमि में परिवर्तित किया जाता है, ठीक है। और एक तालुकदारी रहती है। तालुकदारी ये राजस्व प्रबंधन की एक व्यवस्था है, ठीक है, किसकी? वो राजस्व व्यवस्था थी और ये जो है राजस्व प्रबंधन की एक नवीन व्यवस्था थी जो ठेकेदारी प्रथा पर आधारित थी। ठेकेदारी प्रथा पर आधारित थी, इसका मतलब क्या है? इसमें क्या होता है, किसी व्यक्ति विशेष को एक निश्चित क्षेत्र को दे दिया जाता था, किसके बदले में? एक निश्चित धनराशि के बदले में, ठीक है। जैसे आप लोग को एग्जाम्पल के साथ में बताता हूँ, जैसे रायपुर एक क्षेत्र है, रायपुर एक क्षेत्र है, उसको ए नाम के व्यक्ति को दे दिया। क्यों दिया? क्योंकि वो बोला कि रायपुर क्षेत्र से वो क्या करेगा, एक निश्चित धनराशि गवर्नमेंट को देगा, ठीक है। तो वो क्या कहलाती है? तालुकदारी व्यवस्था कहलाती है, ठीक है। और छत्तीसगढ़ में अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग ताहुदारियां बनी है, ठीक है। तो सबसे पहले जो तालु ताहुदारियां बनी थी वो मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले जो ताहुदारियां बनी थी वो बनी थी लोरमी एवं तरेंगा, लोरमी एवं तरेंगा अठारह सौ 1826 और 1828 में। ठीक है, ये दो ताहुदारियां बनी थी। दूसरा याद रखना आप लोग, सिरपुर बना था और लवन बना था। ये बनता है 1843 और 1848 में। ठीक है, दो ताहुदारी बनता है, सिरपुर लवन और लोरमी तरेंगा यहाँ पे बन गया। और एक और बनता है एक टाइम पे, ये बनता है लोरमी और तरेंगा सैंडिस के टाइम पे। सिरपुर और लवन बनता है रघुजी द्वितीय के टाइम पे, रघुजी तृतीय के टाइम पे, और एक बनता है चार्ल्स इलियट के टाइम पे, चार्ल्स इलियट के टाइम पे सिहावा, खल्लारी और संजारी नामक, ये बनता है अठारह में। ठीक है, तो इस प्रकार से याद रखना आप लोग, लोरमी तरेंगा बनेगा सैंडिस के टाइम पे, सिरपुर और लवन बनेगा रघुजी तृतीय के टाइम पे, और सिहावा, खल्लारी और संजारी बनता है चार्ल्स इलियट के टाइम पे। ठीक है, तो टोटल आप लोगों को यहाँ पर सात ताहुदारियां देखने को मिलेगी। प्रश्न पूछा जा रहा है लोरमी और तरेंगा किन के कार्यकाल में बना था, तो ये बना था कैप्टन सैंडिस के कार्यकाल में। ठीक है, रघुजी तृतीय है ये। रघुजी तृतीय को सत्ता का हस्तांतरण कब किया गया? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। 6 जून अठारह सौ उनतीस, 6 जून 1830, 6 मई अठारह सौ उनतीस या 6 मई 1830। ये होता है 6 जून 1830 को। 6 जून 1830 को रघुजी तृतीय को सत्ता सौंप देते हैं और पुनः जो है भोसलों का शासन शुरू हो जाता है, ब्रिटिश का शासन समाप्त हो जाता है। ये यहाँ पर जो रहते हैं रघुजी तृतीय, ध्यान रखना, इन पे सबसे, इनके टाइम पे सबसे बड़ा जो रोल रहता है वो रहता है लॉर्ड विलियम बेंटिक का। विलियम बेंटिक जो कि गवर्नर जनरल रहते हैं, गवर्नर जनरल रहते हैं, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। ठीक है, लॉर्ड विलियम बेंटिक ये काफी उदार टाइप के रहते हैं। तो जब ये 1828 में गवर्नर जनरल बन के आते हैं तो क्या कर देते हैं, ये मराठों को फिर से सत्ता सौंप देते हैं। ठीक है, रघुजी तृतीय इस समय वयस्क भी हो जाए रहते हैं, तो 6 जून 1830 को इनको सत्ता सौंप दी जाती है, ध्यान रखना। और इस समय जो ब्रिटिश अधीक्षक कौन रहते हैं, क्राफर्ड रहते हैं। क्राफर्ड क्या करते हैं, सत्ता सौंप देते हैं। ये अंतिम ब्रिटिश इस क्राफर्ड के बारे में दो चीजें याद रखना। अंतिम ब्रिटिश अधीक्षक थे ये, अंतिम ब्रिटिश अधीक्षक, और दूसरा इंपॉर्टेंट चीज क्या है, इन्होंने सत्ता हस्तांतरण किया, सत्ता का हस्तांतरण किया।
किनको? रघुजी तृतीय को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जिलेदार को कालक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए। ठीक है, 1830 से लेकर अठारह सौ चौवन तक रघुजी तृतीय राजा बनते हैं। और रघुजी तृतीय क्या करते हैं, जैसे ब्रिटिश अधीक्षक के माध्यम से शासन चला रहे थे ब्रिटिश गवर्नमेंट, उसी प्रकार रघुजी तृतीय क्या करते हैं, जिलेदार के माध्यम से शासन चलाते हैं। ठीक है, तो इनके कार्यकाल में, रघुजी तृतीय के कार्यकाल में कुल आठ जिलेदार हुए हैं। ठीक है, कितने जिलेदार हुए हैं? कुल आठ जिलेदार हुए हैं। ठीक है, उसमें से <coughs> उसमें से जो पहला जिलेदार है वो है अमृत राव, दुर्गा प्रसाद, सदरुद्दीन है, माफ कीजिएगा, दूसरे नंबर पर सदरुद्दीन, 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 अमृत राव, सदरुद्दीन, दुर्गा प्रसाद। चौथे नंबर पे आएंगे इंटुक, इंटुक राव। पांचवें नंबर पे आएंगे सखाराम, सखाराम, फिर आएंगे गोविंद और लास्ट में आएंगे गोपाल, गोपाल राव। इसमें एक और जिलेदार रहते हैं, उसका नाम रहता है, मैं बता देता हूं अभी, कृष्णा राव अप्पा, माफ करना है। पहले नंबर पे कौन आएंगे? कृष्णा राव अप्पा, कृष्णा राव अप्पा। ठीक है, कृष्णा राव अप्पा को सौंपते हैं ये जो क्राफर्ड रहता है वो सत्ता किसको सौंपते हैं? रघुजी तृतीय की तरफ से कृष्णा राव अप्पा को सौंपते हैं। पहला नाम कृष्ण का ही है, कृष्णा राव अप्पा। ठीक है, दूसरे नंबर पे अमृत राव, तीसरे नंबर पे सदरुद्दीन, चौथे पे दुर्गा प्रसाद, पांचवें में इंटुक राव, छठवें में सखाराम, सातवें पे गोविंद राम, गोविंद राव और आठवें नंबर पे आएगा गोपाल राव। ठीक है, ये अंतिम रहते हैं और प्रथम कौन रहते हैं? कृष्णा राव। ठीक है, तो प्रथम जिलेदार अगर पूछेगा तो कृष्णा राव अप्पा और अंतिम जिलेदार अगर पूछेगा तो गोपाल राव। ठीक है, टोटल आठ नाम है जो आप लोगों को याद रखना है और क्रम से याद रखना है। ठीक है, कृष्णा, इसको याद रखना सरल है। देखो सबसे पहले कृष्ण जी आएंगे, कृष्णा, फिर अमृत सदा दुर्गा, ऐसे याद रख लेना, अमृत, कृष्णा के बाद अमृत सदा दुर्गा, फिर बीच में एंट्री होगी पांचवें नंबर पर इंटुक राव। ठीक है, बीच में कौन आ रहा है? इंटुक राव, फिर सखा गोविंद गोपाल, सखा गोविंद गोपाल, सखा गोविंद गोपाल। ठीक है, सबसे पहले कृष्ण भगवान का नाम आ जाएगा। कृष्ण को याद ही रखना है क्योंकि कृष्ण ही क्या, कृष्णा राव अप्पा ही क्या करते हैं, रघुजी तृतीय की तरफ से जो है उनको सत्ता सौंपा जाता है, ठीक है, क्राफर्ड सत्ता सौंपते हैं। उसके बाद आएंगे अमृत सदा दुर्गा इंटुक सखा गोविंद गोपाल, अमृत सदा दुर्गा इंटुक सखा गोविंद गोपाल, ठीक है। तो इस प्रकार से आठ नाम आप लोगों को मुखाग्र होना चाहिए क्रमानुसार। तो यहाँ पे कैसा हो जाएगा सीक्वेंस इसका, सबसे पहले आ जाएंगे इसमें से देखेंगे तो अमृत राव तीसरा नंबर पहले आ जाएगा, फिर सदरुद्दीन, फिर आ जाएगा यहाँ पे दुर्गा प्रसाद, फिर सखाराम बापू और गोपाल राव, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोगों को बनाना है क्वेश्चंस को। अगला प्रश्न है, लॉर्ड डलहौजी ने हड़प नीति के तहत नागपुर राज्य का संयोजन ब्रिटिश साम्राज्य में कब किया? ठीक है, तेरह मार्च अठारह सौ चौवन, तेरह अप्रैल अठारह सौ पचपन, ग्यारह दिसंबर अठारह सौ तिरपन, सत्ताईस दिसंबर अठारह सौ तिरपन, ठीक है। यहाँ पे ध्यान देना, रघुजी तृतीय, रघुजी तृतीय जो है ये भी शासन को अच्छे से संभाल नहीं पाते हैं, ठीक है, भोग विलास में डूब जाते हैं, इनका मन नहीं रहता है शासन को संभालने वंभालने का, ठीक है। तो इनकी, इनका कुछ दिनों बाद ही मृत्यु हो जाता है। मृत्यु कब होता है? ग्यारह दिसंबर अठारह सौ तिरपन को, क्योंकि इनका कोई पुत्र नहीं रहता, ठीक है। तो लॉर्ड जो डलहौजी रहते हैं इस समय, उनको एक अच्छा मौका मिल जाता है इस साम्राज्य को हड़पने का। तो क्या करते हैं, तेरह मार्च, तेरह मार्च अठारह सौ चौवन को लॉर्ड डलहौजी, लॉर्ड डलहौजी, यहाँ पे ध्यान रखना, लॉर्ड विलियम बेंटिक की उदारवादी नीति के कारण ही जो, अ, भोसला शासन, भोसला जो प्रशासन था वो फिर से मिला था इन लोगों को, मराठों को, ठीक है। लेकिन लॉर्ड डलहौजी जैसे ही आते हैं वो क्या करते हैं, हड़प नीति के तहत तेरह मार्च अठारह सौ चौवन को जो मराठा साम्राज्य है उसको समाप्त कर देते हैं और पूरा का पूरा ब्रिटिश साम्राज्य को मिला लेते हैं छत्तीसगढ़ में, ठीक है। तो यहाँ पे तेरह मार्च अठारह सौ चौवन को लॉर्ड डलहौजी हड़प नीति के तहत, ध्यान देना, हड़प नीति के तहत, हड़प नीति के तहत क्या करते हैं, मराठा शासन को ब्रिटिश के अधीन मिला लेते हैं, ठीक है, ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लेते हैं और यहाँ पे मराठा का शासन जो है पूरी तरह से समाप्त हो जाता है, ठीक है। तेरह मार्च अठारह सौ चौवन याद रखना है आप लोगों को ये डेट। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कब साम्राज्य में मिला है, तो तेरह मार्च अठारह सौ चौवन को, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। ग्यारह दिसंबर को क्या हुआ था, मृत्यु हुई थी रघुजी तृतीय की। आगे बढ़ते हैं, रघुजी, रघुजी तृतीय है यहाँ पे, रघुजी तृतीय द्वारा निम्न में से कौन कौन से सुधार कार्य करवाए गए थे? रघुजी तृतीय ने कुछ सुधार कार्य करवाए थे, उसमें ध्यान देना सबसे महत्वपूर्ण है सती प्रथा पर प्रतिबंध, नरबलि प्रथा पर रोक, ठगों का दमन। ठीक है, ये सभी कार्य रघुजी तृतीय के कार्यकाल के दौरान हुए थे। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। छत्तीसगढ़ में जिलेदार, जिलेदारी व्यवस्था कब से कब तक विद्यमान थी? ठीक है, तो ये कब से कब तक विद्यमान थी? ये थी रघुजी तृतीय के कार्यकाल के दौरान 1830 से लेकर अठारह सौ चौवन तक। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। कब से कब तक? 1830 से लेकर अठारह सौ चौवन तक। आगे बढ़ते हैं। एक तरफ दिया गया है आप लोगों को ब्रिटिश अधीक्षकों की सूची और दूसरे तरफ क्या दिया गया है, उनके कार्यकाल के दौरान हुई कुछ प्रमुख घटनाएं, उसको सुमेलित करना है। कैप्टन एडमंड एगन्यू, सैंडिस और क्राफर्ड, ठीक है, इनके कार्यकाल पे कौन कौन सी घटना हुई, इसको मैंने काफी हद तक बता दिया है, इसको बना सकते हैं आप लोग। एडमंड के टाइम पे क्या हुआ था? एडमंड के टाइम पे हुआ था डोंगरगढ़ जमींदारी का विद्रोह। ठीक है, ए का ए का क्या हो जाएगा? टू हो जाएगा। ठीक है, एगन्यू, एगन्यू के टाइम पे क्या देखने को मिला? राजधानी परिवर्तन, वो भी रतनपुर से रायपुर, तो बी का क्या हो जाएगा? एक। फिर मिस्टर सैंडिस, मिस्टर सैंडिस के टाइम पे क्या हुआ था? बस्तर और करो, करो जमींदारी के बीच में विवाद हुआ था, इसको याद रख लेना। सी का हो जाएगा चार। और मिस्टर क्राफर्ड ब्रिटिश संरक्षण की समाप्ति, ब्रिटिश संरक्षण के अधीन रहता है। ठीक है, रघुजी तृतीय का शासनकाल, तो उसकी समाप्ति हो जाती है और 1830 में फिर से रघुजी तृतीय को राजा बना दिया जाता है। तो यहाँ पे डी का क्या हो जाएगा? तीन, इसका सही आंसर हो जाएगा। तो ए का दो, बी का एक, ठीक है, डी का जाएगा तीन और सी का जाएगा चार। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप लोगों को क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। <coughs> तो आप लोगों को फैक्ट्स के साथ में, डेट्स के साथ में सभी चीज़ें याद रखनी है। और ये जो सेक्शन था मराठा सेक्शन, ये यहाँ पे समाप्त हो रहा है। हमने अठारह सौ, सत्रह सौ इकचालीस से लेकर अठारह सौ चौवन तक की घटनाओं को पूरी तरह से पढ़ लिया है, जिसमें ब्रिट मराठा शासन पूरी तरह से समाप्त हो गया है। ठीक है, इसके बाद हम पढ़ेंगे आगे मराठा प्रशासनिक व्यवस्था को। छत्तीसगढ़ में मराठा प्रशासन किस प्रकार से चलाया जाता है, जैसे यहाँ पे हमने पढ़ा था परगने बनते हैं, ठीक है, परगने बनते हैं, सूबे सूबा बनता है तो सूबे का प्रमुख सूबेदार होता है, परगने का प्रमुख कमाविसदार होता है। उसी प्रकार से अनेक अधिकारियों की नियुक्ति की जाती है। ठीक है, तो वो सब अधिकारियों के बारे में क्या कर व्यवस्था रही थी, ठीक है, ये सब चीज़ों के बारे में हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे प्रशासनिक व्यवस्था के अंतर्गत। ठीक है, तो बने रहिए Competition Wing के साथ। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।